दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करेंगे बॉलीवुड की multi starrer comedy film total Dhamaal से जुड़े कुछ अनसुनी और रोचक बातों के बारे में। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखें और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल factscreatorji को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें। total dhamaal hindi लैंग्वेज में बनी एक एडवेंचर कॉमेडी फिल्म है जो 22 फरवरी 2019 में रिलीज हुई थी। आपको बता दें, ये धमाल फ्रेंचाइजी की तीसरी फिल्म थी। इस सीरीज की पहली फिल्म धमाल साल 2007 में रिलीज हुई थी। total dhamaal की स्टार कास्ट की बात करें तो इस फिल्म में Ajay Devgan, Anil Kapoor, madhuri Dixit, Ritesh Deshmukh, अरशद वारसी, जावेद जाफरी, ईशा गुप्ता और Johny lever जैसे कई बड़े एक्टर्स नजर आए थे। इन सब के अलावा फिल्म में साउथ फिल्मों के पॉपुलर कॉमेडियन अली भी एक कैमियो करते नजर आए थे। इनके अलावा फिल्म के एक सीन में Ajay Devgan और संजय मिश्रा एक कार में होते तो कार के जीपीएस सिस्टम की आवाज़ जैकी श्रॉफ की दिखाई गई है। इस फिल्म का डायरेक्शन इंद्र कुमार ने किया था, जो अपने करियर की कई बड़ी फिल्में बना चुके हैं। नाइन्टीज में इंद्र कुमार फैमिली और सीरियस फिल्में बनाते थे। इसमें दिल, बेटा, राजा, इश्क और मन जैसी कई सारी फिल्में शामिल हैं। इनके अलावा total dhamaal फिल्म के प्रोडक्शन की बात करें तो इस फिल्म को Ajay Devgan, अशोक ठकेरिया और इंद्र कुमार ने मिलकर प्रोड्यूस किया था। इस फिल्म का म्यूजिक गौरव रोजिन ने कंपोज किया है। फिल्म में कुल चार गाने ही रखे गए थे, क्योंकि ये एक कॉमेडी फिल्म थी, इसीलिए फिल्म का म्यूजिक कुछ खास पसंद नहीं किया गया था। total dhamaal की स्टोरी लाइन की बात करें तो धमाल सीरीज की पहली फिल्म की तरह ये फिल्म भी पैसे के इर्द गिर्द घूमती है। एक आदमी मरने से पहले 50 करोड़ रुपए के खजाने का पता बताता है। बस इसके बाद फिल्म के सभी किरदार उस खजाने को ढूंढने निकल पड़ते हैं जो जनकपुर के एक चिड़ियाघर में है। इसी बीच सभी लोगों को जनकपुर तक पहुंचने में कितनी मुसीबतों का सामना करना पड़ता है और आखिर में सभी को खजाना मिल पाता है या नहीं, यही सब फिल्म में दिखाया गया है। फिल्म में कई जगह धमाल सीरीज की पिछली दोनों फिल्मों के कुछ सीन और डायलॉग भी मिक्स किए गए हैं, लेकिन इस फिल्म को एडवेंचर से भरपूर बनाने के लिए फिल्म में वीएफएक्स का काफी ज्यादा इस्तेमाल किया गया है। इस फिल्म को क्रिटिक्स की तरफ से मिक्स रिव्यू मिले थे। हालांकि इस फिल्म से एक हफ्ते पहले रणवीर सिंह और आलिया भट्ट की फिल्म गली बॉय रिलीज हुई थी, जो ऑडियंस को काफी ज्यादा पसंद आई थी। total dhamaal movie के बजट और बॉक्स ऑफिस कलेक्शन की बात की जाए तो इसका बजट 100 करोड़ रुपए का था, जबकि इसने इंडिया से बॉक्स ऑफिस कलेक्शन 155 करोड़ रुपए का किया था। वहीं इसने world wide box office collection 228 crore रुपए का किया था। total dhamaal के बॉक्स ऑफिस रिकॉर्ड्स की बात करें तो इस फिल्म ने पहले दिन पूरे इंडिया में सोलह दशमलव पाँच जीरो करोड़ रुपए का कलेक्शन किया था, जिसके साथ ही ये फिल्म पहले दिन की कमाई के मामले में Ajay Devgan के करियर की तीसरी सबसे बड़ी ओपनर बन गई थी। total dhamaal की सीरीज से पहले पाकिस्तान में बॉलीवुड फिल्में रिलीज होती आ रही थी, लेकिन इस फिल्म की रिलीज से करीब एक हफ्ते पहले इंडिया में पुलवामा अटैक हुआ था, जिसके बाद Ajay Devgan ने फैसला लिया था कि वो अपनी फिल्म पाकिस्तान में रिलीज नहीं करेंगे।
इतना ही नहीं, total dhamaal की टीम ने पुलवामा अटैक में शहीद हुए जवानों को 50 लाख रुपए का डोनेशन भी दिया था। आपको बता दें, Ajay Devgan के इस फैसले के बाद धीरे धीरे पूरी बॉलीवुड इंडस्ट्री ने पाकिस्तान को बाइकाट कर दिया। आप में से काफी कम लोग जानते होंगे कि total dhamaal का कॉन्सेप्ट साल उन्नीस में रिलीज हुई हॉलीवुड की comedy film it's a mad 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 world से काफी ज्यादा इंस्पायर्ड था। इतना ही नहीं, फिल्म के कुछ सीन साल 2015 में रिलीज हुई हॉलीवुड फिल्म वेकेशन से कॉपी किए गए थे। Ajay Devgan, Anil kapoor और madhuri Dixit की धमाल फ्रेंचाइजी में नई एंट्री हुई थी। इससे पहले धमाल और डबल धमाल में नजर आए संजय दत्त और आशीष चौधरी को total dhamaal में नहीं लिया गया था। फिल्म के एक सीन में जब Anil kapoor और madhuri Dixit जू में एंटर करते हैं तो madhuri Dixit Anil kapoor को एक कोड बताती है। ये कोड 124421 होता है। आपको बता दें, इस कोड का रेफरेंस Anil kapoor और माधुरी की ही फिल्म राम लखन से लिया गया है, जिसमें Anil kapoor अपना सिग्नेचर डायलॉग 1 2 का 4 4 2 का 1 बोलते नजर आते हैं। फिल्म के डायरेक्टर इंद्र कुमार ने फिल्म के प्रमोशन के दौरान खुलासा किया था कि वो शुरुआत में total dhamaal की स्क्रिप्ट के साथ Anil kapoor से मिलने गए थे। Anil kapoor स्क्रिप्ट पढ़ ही रहे थे कि तभी इंद्र कुमार ने Anil kapoor को बताया कि फिल्म में उनके साथ माधुरी काम करने वाली हैं। इतना सुनते ही Anil kapoor ने बिना स्क्रिप्ट पढ़े ही फिल्म के लिए हाँ कर दी थी। इस फिल्म में कई जंगली जानवर दिखाए गए हैं। काफी जानवर वीएफएक्स की मदद से दिखाए गए थे, जबकि कुछ जानवर असली थे। इनमें से कैलिफोर्निया के एक फीमेल मंकी को भी दिखाया गया था। इस मंकी का नाम क्रिस्टल है, जो वास्तव में एक एक्ट्रेस है। total dhamaal के मेकर्स में सोनाक्षी सिन्हा को लेकर एक आइटम सॉन्ग मुंगड़ा भी रिलीज किया गया था। आपको बता दें, ये गाना साल 1977 में रिलीज हुई फिल्म इनकार के गाने मुंगड़ा से ही रिमिक्स किया गया था। total dhamaal madhuri Dixit के करियर की पहली फुल कॉमेडी फिल्म थी। हालांकि इससे पहले भी इन्हें कई फिल्मों में कॉमेडी करते देखा गया है, लेकिन कुछ लिमिटेड सीन्स में ही ये कॉमेडी करती नजर आई थी, जबकि total dhamaal complete comedy film थी। इतना ही नहीं, ये माधुरी के करियर की पहली ऐसी बॉलीवुड फिल्म भी थी जिसमें इन्होंने मराठी लैंग्वेज का इस्तेमाल किया था। तो दोस्तों, आप लोगों को वीडियो कैसा लगा? पसंद आए उसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल factscreatorji को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन भी दबा दें।